एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetable gardening Ajay पे। आज मैं आपके साथ discuss करूंगा कि किस तरीके से जो है आप bitter gourd plant का care करेंगे ताकि आप मेरे जैसा जो है घर पे bitter gourd उगा सकते हैं बिल्कुल organic तरीके से। साथ ही साथ हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन सा fertilizer जो है आपको अपने प्लांट में देते रहना चाहिए और किस तरीके से उसका care करेंगे। और आज मैं इसके इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि मुझे हार्वेस्ट करने के बाद कितने सारे जो है bitter gourd मिला है और कितने सारे जो है bitter gourd अभी आया हुआ है। ये जो आप प्लांट देख रहे हैं इसको मैंने ग्रो किया था एक सितंबर दो हज़ार इक्कीस को। अभी तीन महीना हो चुका है इस प्लांट को, इसने काफ़ी अच्छी जो है ग्रोथ दिखा रखी है। इससे मैं पहले चार से पाँच बार हार्वेस्ट ले चुका हूँ और अभी भी जो है इसमें करेले आ रहे हैं, bitter gourd आ रहे हैं। कितने सारे आ रहे हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट दिखाऊंगा। और कुछ ऐसे व्यूअर जो होते हैं हमारे वीडियो में कमेंट करते हैं कि जो हमारे bitter gourd है वो कुछ इस तरीके से जो है पक करके जो है सड़ रहे हैं, वो पूरी तरीके से bitter gourd में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं प्रॉपर साइज़ में, तो उसका हम लोग care कैसे करेंगे उसके बारे में मैं कंप्लीट बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि इसको मैंने किस तरीके से गमले में ग्रो किया है। तो इसको मैंने एक ग्रो किया है कुछ इस तरीके का जो है कंटेनर पे। इस कंटेनर पे जो ये प्लांट लगा है, ये दो plant bitter gourd का लगा हुआ है, जिससे मैं चार से पाँच बार हार्वेस्ट ले चुका हूँ। और कुछ इस तरीके से मैंने जाली बना करके इसको चढ़ाया हुआ है। और दूसरा इस वाले में भी मैंने दो प्लांट लगाया था इस कंटेनर पे, और इसमें से जो भी काफ़ी अच्छी अभी flowering हो रही है और अभी भी जो है bitter gourd आ रहा है, जबकि ये जो प्लांट है ये तीन मंथ पुराना हो चुका है। हालांकि इसके कुछ जो लीफ है वो सूख रहे हैं क्योंकि ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा पुराना हो चुका था। इसके बावजूद मैंने फिर से जो है कुछ bitter gourd यहाँ पे ग्रो करके रखा है ताकि ये जो bitter gourd का प्लांट, इससे जब bitter gourd ख़त्म हो जाए तो इससे जो है मुझे मिलता रहे। तो इसी तरीके से आप भी अपने घर पे लगा सकते हैं एक तरफा से। जैसे ये प्लांट ख़त्म हो जाएगा bitter gourd देना, तो ये प्लांट तब तक ये चालू कर देगा bitter gourd देना। तो ये कंटिन्यू आपके प्रोसेस जो है घर पे मिलता रहेगा bitter gourd इस प्रोसेस को करके। इसमें मैंने दो bitter gourd लगाया और फिर उधर भी देख सकते हैं दो bitter gourd और मैंने लगाया है। यानी कि ये जो ओवरऑल मेरा चार प्लांट है, यदि ये प्लांट मेरा ख़त्म हो जाता है तब तक ये प्लांट जो छोटे वाले प्लांट है ये मेरा तैयार हो जाएगा और इससे bitter gourd मिलता रहेगा। अब मैं दिखाता हूँ कि bitter gourd अभी कितना हमारे प्लांट में आ रहे हैं। तो आप बस गिनती करते जाइए, करीब पचास से ऊपर हो जाएगा जो कि bitter gourd जो है अभी छोटे-छोटे मात्रा में आ रहे हैं। और अभी जो है आपको मैं दिखाता हूँ, जैसे कि एक यहाँ पे आप देखिए, दूसरा आप देख सकते हैं वहाँ पे आ रहे हैं। ऐसी छोटी-छोटी जगह पे बहुत ही सारा bitter gourd आ रहा है। आप यहाँ से भी देख सकते हैं, यहाँ भी bitter gourd आपको नज़र आ जाएगा। कुछ इस तरीके से जब आप ऊपर जाएंगे, ऊपर में भी आप देख सकते हैं bitter gourd यहाँ भी आ, आ रहा है, कुछ यहाँ भी अभी आया हुआ है।
आप देख सकते हैं छोटे से bitter gourd इधर भी आ रहा है। आप मतलब ओवरऑल प्लांट में जब आप देखेंगे तो 30 से 40 50 ऐसे जो है कि जो अभी bitter gourd लगे हुए हैं, लेकिन आज वो सब तैयार नहीं हुआ है। तैयार जो हुआ है बस हम उसी को आज हार्वेस्ट करेंगे, बाकी सबको छोड़ देंगे ताकि ये 10 से 15 दिन में ये जो है अपने प्रॉपर साइज़ में आ जाए और हम लोग इसको फिर से हार्वेस्ट कर सके। तो आज ये दोनों तरफ से इंपॉर्टेंट है वीडियो कि इसका केयर की बात करेंगे और हार्वेस्ट कैसे करते हैं वो भी बात कर लेंगे। तो केयर की बात करें तो आप इसको मैंने दो तरीके से कंटेनर पे ग्रो किया है। कुछ इस तरीके का आप कंटेनर पे लगा सकते हैं एक से दो प्लांट, नहीं तो आप कुछ इस तरीके का ग्रो बैग जिसका कि साइज़ 12 इंच है, 12 इंच के ग्रो बैग में भी आप इसको दो प्लांट लगा सकते हैं। कोशिश कीजिए दो प्लांट से ज़्यादा नहीं लगाने के। यदि आप दो प्लांट से ज़्यादा लगाएंगे तो आपकी bitter gourd का जो क्वांटिटी होगा वो कम होगा और उसकी साइज़ भी थोड़ी सी कम रहेगी। प्रॉपर साइज़ में यदि आप लेना चाहते हैं तो बड़े कंटेनर या फिर 12 इंच के ग्रो बैग में बस दो ही bitter gourd का प्लांट लगाएं। अब बात कर लेते हैं हम लोग fertilizer के तौर पर मैं क्या यूज करता हूँ। fertilizer के तौर पे आप सिंपली हमारे कंटेनर पे देख सकते हैं, मैंने जो है काव डंग का यूज किया है। इस काव डंग को मैंने खुद से प्रिपेयर किया था अपने घर पे। तो किस तरीके से प्रिपेयर किया है यह भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो प्रिपरेशन है, मैंने फ्रेश जो काव डंग है उसको सॉइल में मिला करके एक मंथ के लिए एक सीमेंट के बोरी में भर करके कुछ उसमें केचुआ छोड़ करके जो है मैं इस तरीके का जो है काव डंग तैयार कर लेता हूँ और उसी को अपने प्लांट में यूज करता हूँ। आप जो है vermicompost का यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ LIQUID FERTILISER का भी यूज कर सकते हैं ताकि आपके प्लांट जो है अच्छी ग्रोथ दिखाए और उससे प्रॉपर साइज में जो है आपको bitter gourd मिल सके। तो इस तरीके से आप fertilizer का यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें watering का। तो watering जो है आप इसमें विंटर के सीजन पे ओनली दो दिन में एक बार कीजिए। ज़्यादा watering करने से फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि आपको नुकसान हो जाएगा। मैंने कल शाम में ही कुछ इस तरीके का ज़्यादा ओवर watering कर दिया था, जिसके वजह से आज जो bitter gourd जो मुझे देखने को मिल रहा है, कुछ bitter gourd जो है पीले पड़ करके जो है सूख जा रहे हैं। तो ये पीले पड़ करके जो सूख जाना का मेन रीज़न होता है कि ओवर watering. तो watering को आप कम कर दीजिए। विंटर के सीज़न पे आप इसको एक बार ही watering करेंगे। यदि आप इसको समर के सीज़न पे लगाएं, गर्मी के सीज़न पे लगाएं, तो आप इसको दिन भर में दो बार watering करेंगे, एक बार मॉर्निंग में और एक बार इवनिंग में। तो अब फटाफट से हम आपको हार्वेस्ट करके दिखाते हैं। इस बार तो हालांकि कम ही bitter gourd है, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब हम इससे हार्वेस्ट करेंगे तो बहुत सारा bitter gourd जो है मुझे मिलेगा। तो चलिए फटाफट से हार्वेस्ट कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं कितने सारे bitter gourd अभी मुझे मिल रहे हैं।
आज जो मुझे अपने प्लांट से चार ही मिला है, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब हम इसको हार्वेस्ट करेंगे तो आपको दिखाएंगे कि हम एक बार में करीब 10 से 15 या फिर 20 हो सकता है bitter gourd को हार्वेस्ट करेंगे। और कुछ मैंने जो है ब्रिंजल को और मिर्च को भी अपने टेरेस garden से आज हार्वेस्ट किया है। तो आप भी इसी तरीके से organic तरीके से अपने घर पे जो है सभी टाइप के सब्जी को उगा सकते हैं, बिल्कुल organic तरीके से। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि नेक्स्ट टाइम हम लोग क्या हार्वेस्ट करते हैं अपने टेरेस garden से। I hope अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.